हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर जी के Prajapati और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel TEQIP faculties let's crack the GATE. और हम लाए हैं आपके लिए 100% free GATE classes. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, हम लाए हैं आपके लिए 100% बिल्कुल free GATE कोचिंग क्लासेस। हम अपने चैनल के माध्यम से आप सभी को lecture notes, video lectures, doubt sessions, career guidance, ये सभी चीजें बिल्कुल मुफ्त में देने वाले हैं। तो हमारे इस चैनल को उन सभी स्टूडेंट तक पहुंचा दीजिए जिनके पेरेंट्स महंगी महंगी कोचिंगों के फीस भरने में असमर्थ हैं। और हाँ, हमारे चैनल्स को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। engineering mathematics लगभग engineering के सभी ब्रांचेज में पढ़ाई जाती है। GATE के सिलेबस में 5 से 6 मॉड्यूल mathematics के दिए गए हैं, जैसे linear algebra, calculus, complex variable, ordinary differential equation, numerical methods और प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स। ये 5 या 6 मॉड्यूल ही लगभग सभी ब्रांचेज में हैं और GATE के सिलेबस में दिए गए हैं। हम इस लेक्चर सीरीज में एक-एक करके सारे मॉड्यूल को कवर करेंगे और सारे जो टॉपिक हैं उस पे प्रैक्टिस भी कराएंगे। कुछ प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं उसको भी हम लोग सॉल्व कराएंगे। एक स्टूडेंट जो GATE क्वालिफाई करना चाहता है या अच्छा स्कोर करना चाहता है, वो mathematics में बहुत थोड़ा सा मेहनत करके एक अच्छा स्कोर ला सकता है। जैसे हम देख पा रहे हैं कि ये हमारे पास पिछले 10 साल का डाटा है और 10 से लेकर के 15 मार्क्स तक के mathematics के क्वेश्चन हर एक ब्रांच में पूछे गए हैं, चाहे वो मैकेनिकल हो, सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, कंप्यूटर साइंस हो, हर एक ब्रांच में 10 से लेकर के 15 मार्क्स के क्वेश्चन mathematics से पूछे जाते हैं, जो कि बहुत थोड़ी मेहनत में ही एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं आप। तो सबसे पहले हम लोग मॉड्यूल 1 जो कि Linear Algebra है उसको पढ़ेंगे। और यहाँ पे हमने जो engineering के कुछ ब्रांचेज हैं जैसे computer science, electrical, mechanical, civil, EC, इनमें जो Linear Algebra के जो सिलेबस है उसमें 90% तक सेम है, केवल थोड़े से डिफरेंस है, वो है सीएससी और ईसी में। हम लोग इसको भी कवर करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं मैट्रिक्स के डिफिनीशन से। हम किसी भी मैट्रिक्स को कैपिटल लेटर से डिनोट करेंगे और उसके जो एलिमेंट्स होंगे वो एलिमेंट्स आपके इस फॉर्म में लिखे जाएँगे, ए आई जे के फॉर्म में, या हम लोग उसको ब्रैकेट के रूप में लिखेंगे A one one, A one two, A one three. तो ये जो ए वन वन टू ये सब हैं, ये आपके एलिमेंट्स कहलाएँगे, उस मैट्रिक्स के एलिमेंट्स कहलाएँगे। तो यदि आपके पास एम रो है और एन कॉलम है तो हमारा matrix M cross N order का कहलाता है। अब जो है हमारे पास कुछ स्पेशल टाइप से मैट्रिक्स हैं, जैसे स्क्वायर मैट्रिक्स। तो यदि आपके रो और कॉलम दोनों इक्वल हो जाएँ तो उसको हम लोग बोलेंगे स्क्वायर मैट्रिक्स। यदि एग्जाम्पल के तौर पे देखा जाए तो यदि हमारे पास यहाँ पे 1 2 3 4 ऐसे ले तो यह हमारे पास टू क्रॉस टू का एक स्क्वायर मैट्रिक्स है। या यहाँ पे हम लोग A B C D E F G H I ये ले लें और इसके element A B C D हैं, तो ये हमारे पास थ्री क्रॉस थ्री का एक स्क्वायर मैट्रिक्स है। डायगोनल मैट्रिक्स की बात करें यदि हम लोग, तो वे मैट्रिक्स जिसके डायगोनल जो एलिमेंट्स हो वे नॉन जीरो होने चाहिए। यानी यहाँ पे आप यदि मैट्रिक्स दिखा रहे हैं A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री, तो ये हमारे पास एक थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स है। तो यदि ये डायगोनल मैट्रिक्स होगा तो इस डायगोनल को छोड़ करके बाकी सारे जो एलिमेंट्स हैं वो सब हमारे जीरो होने चाहिए। तो ऐसे मैट्रिक्स को हम लोग बोलेंगे डायगोनल मैट्रिक्स। और ये जो डायगोनल एलिमेंट है यानी A one one, A one, A two two, A three three, ये आपके डायगोनल एलिमेंट्स कहलाते हैं। और इसको हम लोग कभी-कभी प्रिंसिपल डायगोनल भी बोलते हैं, प्रिंसिपल डायगोनल। ठीक है, अब उसके आगे हम लोग बात करेंगे यूनिट मैट्रिक्स की, या इसको हम लोग आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी कहते हैं। तो यदि ये आपके पास कोई डायगोनल मैट्रिक्स है और उस डायगोनल जो एलिमेंट है वो डायगोनल एलिमेंट यदि आपके वन वन है, ये देखिए डायगोनल एलिमेंट यदि आपके वन वन है तो ये हमारे आइडेंटिटी मैट्रिक्स कहलाते हैं, या इसको हम लोग यूनिट मैट्रिक्स कहते हैं। और कुछ ऑपरेशन से रिलेटेड हमारे पास डिफिनीशन है, जैसे ट्रेस ऑफ द मैट्रिक्स। तो ट्रेस ऑफ द मैट्रिक्स क्या होता है कि जस्ट उसके डायगोनल जो एलिमेंट है उसका सम, जो डायगोनल एलिमेंट है उसका हम लोग सम निकालें तो जो आएगा वो हमारा ट्रेस कहलाएगा। तो यहाँ पे जो डायगोनल एलिमेंट्स है वो ए आई आई से हम लोग डिनोट करेंगे, यहाँ पे आई आपका वन टू एन लिखा जा सकता है, यानी इसको हम लोग तोड़ें तो ये हमारा A one one, A two two, A three three, इस टाइप से जो एलिमेंट्स हैं वो उसका सम करें तो हमारा ट्रेस कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल यदि आपके पास कोई टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स हम ले लें, टू फोर माइनस वन जीरो, तो इसका जो ट्रेस आएगा वो आपका टू प्लस जीरो, ये जो डायगोनल एलिमेंट्स हैं, ये डायगोनल एलिमेंट्स हैं, इसका सम निकाल दीजिए तो वो आपका ट्रेस कहलाएगा।
ट्रेस की कुछ प्रॉपर्टीज हैं, जैसे आपके पास दो मैट्रिक्स हैं ए और बी, तो दोनों के सम या दोनों के डिफरेंस का जो ट्रेस होगा वह अलग-अलग वह अलग-अलग मैट्रिक्स के ट्रेस के सम या डिफरेंस के बराबर होगा। या किसी मैट्रिक्स में एक स्केलर से मल्टीप्लाई करें और उसका जो ट्रेस आएगा वह उस मैट्रिक्स के ट्रेस में के टाइम्स मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। तो ये दो रिजल्ट हैं ट्रेस से रिलेटेड, इसकी जरूरत हमें पड़ेगी और इस पे क्वेश्चंस भी हमारे आए हुए हैं। नेक्स्ट है ट्रांसपोज ऑफ ए मैट्रिक्स। इसमें रो के जो एलिमेंट्स हैं उसको कॉलम वाइज लिख दें तो जो हमें मैट्रिक्स मिलेगा वो हमारा ट्रांसपोज मैट्रिक्स कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल यदि हमारे पास कोई मैट्रिक्स ए है, यहाँ पे one two minus four zero four one five one two, तो इसका जो ट्रांसपोज आएगा ए ट्रांसपोज, वह रो को आप कॉलम वाइज लिख दीजिए या कॉलम को रो भी लिख सकते हैं। तो जो नया मैट्रिक्स मिलेगा उसको हम लोग ए ट्रांसपोज कहेंगे। तो यहाँ पे रो को हम कॉलम वाइज लिख रहे हैं, A one two minus four zero four one five one two, ये आपका ट्रांसपोज मैट्रिक्स मिल जाएगा। ट्रांसपोज मैट्रिक्स के कुछ प्रॉपर्टीज हैं, यहाँ पे हमने उसको नोट किया है। जैसे ए और बी दो मैट्रिक्स हैं, तो जो दोनों के सम का ट्रांसपोज होगा वह अलग-अलग मैट्रिक्स के ट्रांसपोज के सम के बराबर होगा और सेम चीज आपका डिफरेंस के लिए भी लागू होगा। हम किसी मैट्रिक्स के ट्रांसपोज का फिर एक बार ट्रांसपोज लें तो वह फिर पुनः सेम मैट्रिक्स मिल जाएगी। सेकेंड प्रॉपर्टी है। और थर्ड प्रॉपर्टी है कि ए और बी दो मैट्रिक्स हैं, यदि उनका हम लोग प्रोडक्ट का ट्रांसपोज निकालें तो जो प्रोडक्ट का ट्रांसपोज आएगा वह B transpose into A transpose आएगा। ये इनका आर्डर जो है चेंज हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो ट्रांसपोज से रिलेटेड 2021 सिविल ब्रांच के सेट 1 में एक ये देखिए क्वेश्चन आया हुआ है।
बहुत ही इजी क्वेश्चन था, वन मार्क्स में पूछा गया था। कह रहा था कि इफ पी आपका कोई एक टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स है और क्यू भी आपका एक इस तरह के मैट्रिक्स है, तो क्यू ट्रांसपोज पी ट्रांसपोज क्या होगा? ये आपके पास चार ऑप्शन है। तो एक तो यह है कि पी दिया है, क्यू दिया है, तो मेथड वन में आप जैसा है ऐसा कर सकते हैं कि क्यू दिया है तो क्यू ट्रांसपोज क्या होगा? क्यू ट्रांसपोज यह होगा कि जस्ट आप क्यू को जो रो है उसको कॉलम में लिख लीजिए, तो जीरो वन ये हो जाएगा और ये वन जीरो हो जाएगा। इसी तरीके से पी ट्रांसपोज क्या होगा, इसको रोज को कॉलम वाइज लिख लीजिए, पी हमारा यहाँ पे है तो ये वन टू हो जाएगा, थ्री फोर हो जाएगा। अब क्या करना है आपको, क्यू ट्रांसपोज और पी ट्रांसपोज पूछ रहा है, तो क्यू ट्रांसपोज यानी आपका जीरो वन वन जीरो ये हो गया into P transpose one three two four ये हो गया। और इसका जस्ट मल्टीप्लिकेशन हम लोग कर दें तो जो आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा। तो मल्टीप्लिकेशन हम लोग करें तो ये आएगा आपका जीरो जीरो इंटू वन तो जीरो हो जाएगा, वन इंटू टू तो ये टू हो जाएगा पहला इंट्रीज। फिर पहले रो का दूसरे कॉलम के साथ करेंगे तो zero into three zero plus one into four तो ये फोर हो जाएगा। फिर सेकेंड रो का फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लिकेशन करें तो one into one one plus zero into two zero. फिर इस सेकेंड रो का सेकेंड कॉलम के साथ मल्टीप्लिकेशन करें तो one into three three plus zero into four zero, तो ये हमको मिल जाएगा टू फोर वन थ्री। ये आपका आंसर यानी डी सही है। ये तो आपका मेथड वन हुआ, लेकिन इसको आप यदि प्रॉपर्टी अभी जो हम लोग ऊपर देखे थे थर्ड प्रॉपर्टी, थर्ड प्रॉपर्टी क्या था कि यदि आपका ए कोई मैट्रिक्स है, बी कोई दूसरा मैट्रिक्स है, तो उसका जो ट्रांसपोज होगा वो क्या आएगा, वो आपका बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपसे जस्ट पूछ रहा था पी और क्यू का ट्रांसपोज, यानी आपको निकालना है पी क्यू मैट्रिक्स का ट्रांसपोज वो क्या होगा, इसी प्रॉपर्टी से क्यू ट्रांसपोज पी ट्रांसपोज। तो हम लोग क्यू ट्रांसपोज पी ट्रांसपोज न निकाल के जस्ट पी क्यू निकालेंगे और उसका ट्रांसपोज ले लेंगे। तो यहाँ पे यदि हम लोग देखें तो पी मैट्रिक्स क्या था, पी मैट्रिक्स आपका दिया था ऊपर, ये है पी मैट्रिक्स वन टू थ्री फोर, ये पी मैट्रिक्स था। और जो क्यू मैट्रिक्स था आपका ये है जीरो वन वन जीरो। इन दोनों का हम लोग मल्टीप्लिकेशन ले लें और पूरे का ट्रांसपोज ले लें तो जस्ट वो क्यू ट्रांसपोज पी ट्रांसपोज आपका मिल जाएगा। तो इनका मल्टीप्लिकेशन करें हम लोग तो देखिए क्या आएगा, वन पहले रो का पहले कॉलम के साथ, तो one into zero zero, two into one two, ये पहला एंट्री हो गया। फिर पहले रो का दूसरे कॉलम के साथ तो one into one one plus two into zero zero हो जाएगा। दूसरे रो का पहले कॉलम के साथ three into zero zero, four into one four. फिर यहाँ दूसरे रो का दूसरे कॉलम के साथ करेंगे तो three into one three plus four into zero zero. इसका हमको ट्रांसपोज निकालना है। तो ये हमको जो मैट्रिक्स आएगी वो हमको मिलेगा टू वन फोर थ्री। इसका ट्रांसपोज निकाल लीजिए, यानी आपको मिल जाएगा टू वन फोर थ्री। तो इस मेथड से भी हमारे पास देखिए ऑप्शन डी ही ट्रू हो जाएगा। तो आपके पास एक मेथड यहाँ पे था और दूसरा ये मेथड टू है, दोनों मेथड से आप निकाल सकते हैं। Next, conjugate of a matrix. जब आपके एलिमेंट्स जो है कॉम्प्लेक्स नंबर हो तो उस मैट्रिक्स का हर एक एलिमेंट का कॉन्जुगेट ले लीजिए, तो जो नया मैट्रिक्स मिलेगा वो हमारा कॉन्जुगेट मैट्रिक्स कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम लोग एक मैट्रिक्स ले रहे हैं जिसके एंट्री जो है कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो पहला entry one plus two I two, यहाँ पे हम लोग टू आई लिख सकते हैं, यहाँ पे थ्री माइनस आई। एक हमने टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स लिया। यदि आपसे इसका कॉन्जुगेट पूछा जाए तो कॉन्जुगेट मैट्रिक्स को हम लोग ए बार या ए प्राइम से डिनोट करते हैं। तो ये जो ए बार आएगा यानी कॉन्जुगेट मैट्रिक्स आएगा, जस्ट उसके कॉम्प्लेक्स एंट्रीज का कॉन्जुगेट ले लीजिए। तो पहला क्या हो जाएगा, one minus two I, two आपका रियल नंबर है तो उसका कॉन्जुगेट सेम होगा। यहाँ पे ये देखिए कॉम्प्लेक्स नंबर है तो ये माइनस टू आई हो जाएगा। यहाँ पे थ्री माइनस आई है तो थ्री माइनस आई का जो कॉन्जुगेट होगा वो थ्री प्लस आई हो जाएगा। ये आपका कॉन्जुगेट मैट्रिक्स कहलाएगा। नेक्स्ट, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं। पहला प्रॉपर्टीज है कि दो मैट्रिक्स हैं ए और बी, उनके सम का जो कॉन्जुगेट आएगा वह अलग-अलग उस मैट्रिक्स के कॉन्जुगेट के सम के बराबर होगा। उस मैट्रिक्स का पहले कॉन्जुगेट निकाल लें फिर सम करें तो जो आएगा वो बराबर आएगा। दूसरी प्रॉपर्टी है ए और बी दो मैट्रिक्स हैं, यदि उनके प्रोडक्ट का कॉन्जुगेट लिया जाए तो वह अलग-अलग उस मैट्रिक्स के कॉन्जुगेट के प्रोडक्ट के बराबर हो जाएगा। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो मैट्रिक्स है इसमें आर्डर आपका रिवर्स नहीं हो रहा है, ठीक है। जैसे ए और बी आपका है मैट्रिक्स, तो इसके जो कॉन्जुगेट निकाल रहे हैं तो इसमें ए का आर्डर यदि पहले है तो पहले ही रहेगा और बी का आर्डर बाद में है तो बाद में ही रहेगा। कॉन्जुगेट में ऐसा चेंज नहीं होगा। और तीसरा प्रॉपर्टी है कि किसी मैट्रिक्स में यदि हम स्केलर से मल्टीप्लाई कर दें फिर उसका हम लोग कॉन्जुगेट निकालें तो यह इक्वल होगा उस स्केलर या कांस्टेंट जो भी है उसके कॉन्जुगेट से उस मैट्रिक्स के कॉन्जुगेट में मल्टीप्लाई कर दें तो जो आएगा वो उसके इक्वल आएगा। ये तीन प्रॉपर्टीज हैं। Next, transpose conjugate of a matrix. इसमें हम एक बार कॉन्जुगेट मैट्रिक्स फाइंड कर लें और उस कॉन्जुगेट मैट्रिक्स का फिर ट्रांसपोज ले लें तो वह हमारा जो मैट्रिक्स मिलेगा वो ट्रांसपोज कॉन्जुगेट मैट्रिक्स मिलेगा। और इसको हम लोग डिनोट करते हैं ए थीटा या इसको हम लोग ए बार प्राइम से।
ये दोनों नोटेशन यूज किए जाते हैं। जनरली या मोस्ट बुक में आप ए थीटा ही पाएंगे, इससे डिनोट किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यदि आप देखें तो कोई एक हम लोग मैट्रिक्स ले लेते हैं जिसके एंट्रीज क्या हो, वो कॉम्प्लेक्स नंबर हो। तो यहाँ पे आप फोर ले लीजिए, वन माइनस आई ले लीजिए, आई ले लीजिए और यहाँ पे टू प्लस थ्री आई ले लीजिए। तो यह एक टू क्रॉस टू का आपका मैट्रिक्स है जिसके एंट्रीज कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो सबसे पहले आप इसका कॉन्जुगेट मैट्रिक्स निकाल लीजिए। तो जो कॉन्जुगेट मैट्रिक्स आएगा वो प्रत्येक एलिमेंट का कॉन्जुगेट आप ले लीजिए। प्रत्येक एलिमेंट का यदि कॉन्जुगेट लेंगे तो फोर मिलेगा आपको, वन प्लस आई हो जाएगा, यहाँ पे आपका माइनस आई हो जाएगा, टू प्लस थ्री आई का conjugate two minus three I आ जाएगा। अब इसका ट्रांसपोज कर दीजिए। तो जब इसका ट्रांसपोज निकालेंगे, इसका ट्रांसपोज निकालेंगे ऐसे, या इसका हम लोग ए थीटा से भी डिनोट करते हैं, तो इसका जब ट्रांसपोज जो आएगा वो आपको मिलेगा four one plus I minus I two minus three I. ये आपका ट्रांसपोज कॉन्जुगेट मैट्रिक्स मिल जाएगा। यहां पर इसके भी कुछ प्रॉपर्टीज को लिस्टेड किए हूं मैं। जैसे यदि आपके पास दो मैट्रिक्स हैं ए और बी, तो इनका जो ट्रांसपोज कॉन्जुगेट आएगा वह उस मैट्रिक्स के ट्रांसपोज कॉन्जुगेट अलग-अलग करके सम करें तो दोनों इक्वल आएगा। ये पहला पहला प्रॉपर्टी है। दूसरा प्रॉपर्टी है कि दोनों मैट्रिक्स का प्रोडक्ट का जो ट्रांसपोज कॉन्जुगेट होगा वह उन दोनों मैट्रिक्स के अलग-अलग ट्रांसपोज कॉन्जुगेट मैट्रिक्स के प्रोडक्ट के बराबर होगा। लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि इनमें जो आर्डर होगा वो चेंज हो जाएगा। जैसे यहाँ पे पहले आर्डर में ए है तो ए नहीं, ए बाद में आएगा, पहले बी आ जाएगा। ये आपको ध्यान देना है, जबकि आप कॉन्जुगेट में देख रहे थे ऐसा नहीं था। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है वो यह है कि किसी मैट्रिक्स में यदि हम किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करें और उसका फिर ट्रांसपोज कॉन्जुगेट निकालें तो वह उस मैट्रिक्स के ट्रांसपोज कॉन्जुगेट में उस स्केलर के कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करने पे जो अब नया एक मैट्रिक्स मिलेगा वो उसके इक्वल आएगा। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज थी और कुछ मैट्रिक्स थे जिसको हमने इस लेक्चर में स्टडी किया।
नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कुछ और स्पेशल मैट्रिसेस और उनकी प्रॉपर्टीज को पढ़ेंगे। Thank you.